Hello everyone, how are you? I hope everything is fine. तो आज का हमारा टॉपिक है algorithm. तो आज हम डिस्कस करेंगे 8th class की NCERT की बुक algorithm का फर्स्ट चैप्टर। तो algorithm क्या होते हैं? Algorithm, first of all we understand the algorithm. तो in computer language we can say that step by step procedure for calculating और डेटा प्रोसेसिंग आर कॉल्ड algorithm. और डेली यूज़ में हम algorithm का कैसे लेते हैं, जैसे हम स्टेप बाय स्टेप कोई चीज़ करते हैं, जैसे हम, जैसे एग्जांपल लेते हैं, हम स्कूल जाते हैं तो स्कूल जाने के लिए सब यूजुअली एक जैसे स्टेप फॉलो करते हैं ना। जैसे सबसे पहले क्या करेंगे, सुबह मॉर्निंग में उठेंगे, मॉर्निंग में उठने के बाद वॉशरूम जाएंगे, फिर ब्रश करेंगे, फिर सेकंड स्टेप क्या करेंगे, हम बाथ लेंगे, बाथ लेने के बाद ब्रेकफास्ट करेंगे, ब्रेकफास्ट के बाद बस पकड़ेंगे, बस पकड़ने के बाद हम स्कूल पहुंचेंगे। तो यही स्टेप होते हैं ना, स्टेप बाय स्टेप। तो ऐसा तो है नहीं कि स्कूल जाने के लिए हम पहले क्या करेंगे, पहले हम स्कूल जाएंगे फिर हम उठेंगे, क्या ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता। सबसे पहले हमें उठना पड़ेगा ना, फिर ही तो स्कूल पहुंच पाएंगे। तो जो algorithm भी ऐसा ही होता है कि स्टेप बाय स्टेप किसी चीज़ का सोल्यूशन algorithm कहलाता है। तो आज हम बात करेंगे algorithm की डेफिनेशन की, कंप्यूटर लैंग्वेज में algorithm किसे कहते हैं। तो देखो, in a mathematics and computer science, an algorithm is a step by step procedure for calculation. Algorithm are used for calculation, data processing and automated reasoning. Algorithm resemble recipe. Recipe tell us you how to accomplish a task by performing a number of steps. For example, to bake a cake, the step are, तो कोई केक बनाने के लिए तो हमें क्या स्टेप करने होंगे, पहले प्री हीट करना पड़ेगा ओवन को, फिर मिक्स करेंगे जो भी हमारे पास उसका फ्लोर होगा, फिर क्या करेंगे उसमें शुगर ऐड करेंगे, फिर उसमें एग ऐड करेंगे, फिर उसको अच्छे से फेंटेंगे, फिर उसको बेकिंग पैन में डालेंगे और फिर उसको ओवन में टेन मिनट के लिए रख देंगे, तो हमारा केक रेडी है। तो उसके लिए स्टेप बाय स्टेप हमें प्रोसीजर करना पड़ा ना। तो ऐसे कंप्यूटर में होता है। कंप्यूटर में हम पहले algorithm से टास्क बताया जाता है कि ऐसा करने से ऐसा होगा। जैसे हम कोई प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, जैसे मैं एग्जांपल देती हूँ, जैसे हमें ए प्लस बी करना है, तो ए प्लस बी कैसे करेगा, किसी चीज़ का जोड़ करना है और उसकी मल्टीप्लाई करनी है, उसका रिजल्ट शो करना है, तो कैसे रिजल्ट शो करेगा वो देखते हैं। जैसे जैसे मुझे करना है ए प्लस बी करना है, ए प्लस बी करना है और ए इंटू बी की मुझे रिजल्ट शो करना है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, तो उसके लिए करना क्या है मुझे, तो सबसे पहले क्या करेंगे, algorithm करने के पहले सबसे पहले लिखेंगे स्टार्ट, स्टार्ट, स्टार्ट के बाद लिखेंगे, पहले स्टार्ट लिखेंगे हम अपना, कहाँ गई बर्श, सबसे पहले हम स्टार्ट लिखेंगे। स्टार्ट के बाद क्या करेंगे, सेकंड स्टेप हमारा क्या होगा, सेकंड स्टेप में हम क्या करेंगे कि दो नंबर हमें डालने हैं। तो सबसे पहले रीड करें, रीड करेगा ए और बी को, ए एंड बी को। फिर उसके बाद थर्ड स्टेप हमारा क्या होगा कि इनका क्या करें, सम करके, सम में जो ए बी है उसको सम करके वैल्यू डाल दे। और थर्ड फोर्थ स्टेप में क्या करेगा, इनकी प्रोडक्ट करके प्रोडक्ट कर दे ए इंटू बी की। और लास्ट में जो फिफ्थ स्टेप होगा हमारा, तो फिफ्थ स्टेप में क्या होगा कि सम और जो प्रोडक्ट आई है मेरी उसका रिजल्ट शो कर दे। तो ये हमारे इतने स्टेप होंगे, हमें ए और बी की मल्टीप्लिकेशन या एडिशन दिखाना है। तो ये हमारा algorithm होता है, ठीक है। अब आगे देखो, तो फिर है goal of the algorithm study. तो हमें algorithm की नीड क्यों पड़ती है, इसका गोल क्या है। तो to develop the framework of the instruction computer to perform the task, to introduce the notation of the algorithm as means of specify how to solve a problem, to introduce and accomplish the approach of defining and solving a very complex task in the term of the simple task. Means जो कॉम्प्लेक्स टास्क है उसको सिंपली फॉर्म में शो करने के लिए हमें algorithm की नीड होती है। जैसे अब इसमें सम एग्जांपल दे के बता रखा कि कैसे हम सोल्व कर सकते हैं। तो इसमें देखना, जैसे इसमें बता रखा है calling a friend on the telephone. तो टेलीफोन पे कॉल करने के लिए सबसे पहले हमें किस इनपुट की ज़रूरत होगी, हमें उसके फ़ोन नंबर का पता होगा तभी हम कॉल मेक कर पाएंगे। तो सबसे पहले हमारे पास इनपुट क्या होगी, the telephone number of your friend. तो इसके लिए स्टेप क्या है, pick up the phone and listen of the dialing tone. तो क्या होगा, सबसे पहले हम फ़ोन लेंगे, फिर डायलिंग टोन को सुनेंगे, press each digital digit of the phone number on the phone. फिर थर्ड कर क्या होगा, if busy hang up the phone wait five minute जब टू स्टेप सेकंड। तो क्या करेंगे, हैंग अप है तो क्या करेंगे, फाइव मिनट के लिए वेट करेंगे, फिर दोबारा टू स्टेप पे जाएंगे। तो टू स्टेप हमारा क्या है, ये जैसे press each digit of the phone number on the phone, तो दोबारा डिजिट प्रेस करेंगे। फिर क्या होगा, if no one answer have a message the hang up, तो फिर दोबारा मैसेज नहीं जाता तो एक मैसेज छोड़ देंगे हैंग अप का। If no answering machine hang up with wait two hours then jump to the second step. तो मीन्स बार बार उसको कॉल करते रहेंगे जब तक वो उसको उठाएगा नहीं। और फिर हम सिक्स स्टेप पे जब जाएंगे, जब वो फ़ोन उठा लेंगे तो take talk to the friend. <coughs> Sorry. अब जैसे ये है मैगी, मैगी नूडल्स बनाना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप क्या करेंगे, स्टार्ट लिखेंगे। सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, पैन लेंगे विद वाटर, फिर put the pan on the burn, switch on the gas, फिर put the Maggi and masala, give two minute to boil, take off the pan, take out the Maggi with the help of the fork और spoon, put the Maggi on the table, sorry plate and serve it और स्टॉप।
अब जैसे ये एग्जांपल है ए इंटू बी का होल स्क्वायर है, तो A plus B into A plus B इसका फॉर्मूला है, तो इसको कैसे शो करेंगे? तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, पहले तो इनपुट क्या चाहिए, ए बी है तो हमारे पास दो नंबर की हमें क्या है इनपुट चाहिए। तो सबसे पहले हमें ए बी की वैल्यू डालनी पड़ेगी उसमें। तो जैसे बर्श ले लेते एक बार इसको डिफाइन करने के लिए, जैसे मुझे क्या करना है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो इसका हमें पता है क्या होता है, A plus B into A plus B, ठीक है। तो इसको अब क्या करेंगे हम इसको, तो पहले स्टार्ट में क्या करेंगे, जो फर्स्ट स्टेप है उसमें क्या करेंगे हम, ए और बी की वैल्यू डालेंगे। ए बी की जैसे मैंने ए की वैल्यू डाल दी वन और बी की वैल्यू डाल दी मैंने टू, ठीक है। तो उसके बाद ये इसको रीड आउट करेगा। रीड आउट करने के बाद फिर इसका सम करना है। सम करने के लिए मैं एक वैल्यू और लूँगी सी, जो भी रिजल्ट आएगा ए बी का वो सी में डाल दें, तो सी के इक्वल ए प्लस बी कर दूँगी मैं। ए प्लस बी करूँगी तो क्या है, ए मेरी कितना एक, बी कितना है मेरा टू, तो सी कितना आ जाएगा मेरे पास थ्री। तो फिर आगे क्या होगा, जो सी आया है मेरा, सी को क्या करे, सी इंटू सी कर दे। जो, जो मेरा लास्ट स्टेप होगा तो क्या करेगा, सी इंटू सी कर दे और इसका रिजल्ट शो कर दे। जो भी रिजल्ट आएगा उसको स्क्रीन पे शो कर दे। तो क्या आएगा, सी मेरा थ्री आ गया था, दूसरा भी सी मेरा कितना आएगा थ्री, तो इसका कितना आ जाएगा रिजल्ट सिक्स, सॉरी नाइन इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से हम इसको सोल्व कर लेते हैं। तो देखते हैं जैसे आगे टू नंबर का है तो सबसे पहले क्या करेंगे, टेक नंबर, नंबर तीन नंबर लेंगे क्योंकि ए बी हमें गिवन होगा और सी में हम उसकी वैल्यू डालेंगे। तो input of the A B, A B की कोई भी इनपुट दे देंगे, जैसे ए वन दे दिया, बी टू दे दिया। उसके बाद क्या करेंगे, ए प्लस बी को ऐड कर देंगे, जो भी ऐड करके आएगा वो सी में डाल देंगे, सी इंटू सी कर देंगे, जो भी आंसर आएगा वो उसको प्रिंट कर देगा। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। तो आगे ये पैरामीटर ट्रायंगल का निकालने का, तो इस तरीके से हम सारे algorithm को यूज़ करके ऐसे निकाल सकते हैं। तो मेनली क्या है कि algorithm क्या होता है, तो in algorithm is a step by step procedure of calculation, और इसका यूज़ किस लिए किया जाता है, कॉम्प्लेक्स टास्क को सिंपली डिफाइन करने के लिए हम algorithm का यूज करते हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम जो भी इसकी एक्सरसाइज है इसके क्वेश्चन सोल्व आउट करेंगे, वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा। Thank you for watching my video. If like subscribe my video. Thank you.